बिग बॉस ओटीटी की विजेता एक्ट्रिस दिव्या अगरवाल सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव रहती हैं। बिग बॉस ओटीटी जीतने के बाद से एक्ट्रिस की फैन फॉलोविंग में काफी इजाफा हुआ है। अभी कुछ महीने पहले ही एक्ट्रिस ने बॉस ओट के साथ ब्रेक अप किया था। हाला कि दोनों के अलग होने की वज़ज सामने नहीं आई थी। वहीं अब कई महीनों बाद खुद एक्ट्रिस ने अपने ब्रेक अप को लेकर बड़ी बात कही है। जी हाँ दोस्तों आपको बता दे दिव्या अगरवाल ने अब खुलासा किया है कि आखिरकार दोनों के बीच ब्रेक अप किन वज़व से हुआ है। दिव्या अगरवाल का कहना है कि वह वरुन सूत के साथ अपना भविश्य नहीं देख पा रही थी। बस इसी वज़ा से दोनों ने अलग होने का फैसला लिया। एक्ट्रिस ने साथ ही यह भी बताया कि जब उन्होंने अलग होने का फैसला लिया तो उन्हें सोशल मीडिया पर ट्रोलिंग का सामना करना पड़ा। बता दे दिव्या अग्रवाल और वरुन सूध ने करीब 4 साल तक एक दूसरे को डेट किया और उसके बाद अचानक अलग होने का फैसला लिया। दोनों के ब्रेकप की खबर ने इंटरनेट पर तूफान सा मचा दिया था। वहीं एक इंटर्व्यू के दौरान दिव्या अग्रवाल ने कहा कि मैं वरुन के साथ अपना भविष्य नहीं देख पा रही थी और इसी लिए हमने म्यूच्वल अंडरस्टेंडिंग के साथ रिष्टे को खत्म कर दिया। उन्होंने बताया कि सोशल मीडिया में हमारे ब्रेकप की खबर डालने का फैसला मेरा था और इस फैसले के लिए मुझे काफी कुछ जेलना पड़ा। मुझे बहुत लंबे समय तक प्रताडित किया गया लेकिन मैंने पूरी तरह से इसे नजर अंदाज किया क्योंकि मेरे आंतरिक शक्ती ही माइने रखती है। वहीं दोस्तों आपको बता दे की एस ओफ स्पेस की विनर डिव्या अगरवाल और स्प्लिट्स विला फेम वरुन सूथ टीवी की दुन्या में सबसे प्रिय कपल में से एक थे। फेम्स बेसबरी से इनकी शादी का इंतिजार कर रहे थे। लेकिन इस कपल ने एक दुसरे से अलग होकर सबको हैरान कर दिया था। 6 मार्च 2022 को तिव्या अगरवाल ने इंस्टाग्राम के एक पोस्ट के माध्यम से वरुन सूथ से ब्रेक अप की घोशना की थी। जिसके बाद से इंटरनेट पर हलचल सी मच गई थी। खेर दोस्तों इस कबर पर आपका क्या कहना है हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।